सो हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं DTGyan. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि किस प्रकार से आप जो बैंक ऑफ इंडिया का ATM FORM है उस फॉर्म को किस प्रकार से हम भर सकते हैं दोस्तों, यही आज हम जानने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए करना क्या होगा दोस्तों, अगर आप नया एटीएम बनवाने जा रहे हैं बैंक ऑफ इंडिया में तो दोस्तों आपको ये वाला फॉर्म भरना पड़ेगा। ठीक है, तभी आपका एटीएम बन के आएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसको हम जानेंगे कि किस प्रकार से हम इस ATM FORM को भरेंगे। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों लिखा हुआ है बैंक ऑफ इंडिया, ऊपर में यहाँ लोगो देख सकते हैं बैंक ऑफ इंडिया का। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कार्ड पर उत्कीर्ण किए जाने के लिए नाम। दोस्तों यहाँ पे आपको वो नाम लिखना है, वो वाला नाम लिखना है जो आप अपने एटीएम कार्ड पर प्रिंट होके आएगा, वही नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। ठीक है दोस्तों, आप किस प्रकार से आपके एटीएम कार्ड में आपका नाम प्रिंट कराना चाहते हैं वो नाम आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे हमारा जो कैंडिडेट है, कैंडिडेट है उनका नाम है राज सिंह, तो यहाँ पे हमने लिख रखा है राज सिंह। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से आप भी यहाँ पर अपना नाम लिख दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कार्ड क्रमांक। दोस्तों इसको आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ये बैंक वाले भरेंगे। ठीक है, इसको खाली छोड़ देना है। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है शाखा। दोस्तों यहाँ पर जो डैश दिया हुआ है यहाँ पे आपको लिख देना है आपका जो भी ब्रांच है, शाखा है, उस शाखा का नाम यहाँ पे लिख देना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पे बताया है नाम, यहाँ पे नाम लिखने के लिए बताया। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सरनेम, उपनाम यहाँ पे आपको लिखना है, यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम लिखना है, यहाँ पे आपको मिडिल नेम लिखना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपका जो नाम का पहला है, जैसे राज है, राज सिंह है, जैसे जो हमारा कैंडिडेट है, कैंडिडेट है उनका नाम है राज सिंह, तो यहाँ पे फर्स्ट नेम जो है वो मिडिल में लगेगा दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे आपको राज लिखना है। ठीक है, जिस प्रकार से इनका नाम है राज। ठीक है दोस्तों, उसके बाद सर नेम आपको यहाँ फर्स्ट में लिखना है, यहाँ पे सर नेम लिखना है सिंह, देख सकते हैं इस प्रकार से। अगर आपका कुछ भी मिडिल नेम होगा तो वो मिडिल नेम यहाँ पे लगेगा दोस्तों। ठीक है, तो इसको ज़रा ध्यान से भरिएगा। फर्स्ट नेम आपको यहाँ भरना है मिडिल में, सर नेम आपको इधर फर्स्ट में भरना है। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है जन्म तिथि, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ भर देना है इस प्रकार से। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखिए डाक पता, यहाँ पे आपका जो पूरा एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पे भर देना है इस प्रकार से। देख सकते हैं यहाँ पे हमने विलेज भर रखा है, उसके बाद यहाँ पे पुलिस स्टेशन यहाँ पे भर रखा है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे भर रखा है, उसके बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे पोस्ट भर रखा है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से आपको भी आपका जो एड्रेस है वो भर देना है यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पिन नंबर, यहाँ पे आपका जो भी पोस्टल पिन नंबर है वो पिन नंबर यहाँ पे डाल देना है, क्योंकि आपका जो एटीएम कार्ड है वो पोस्ट के थ्रू ही आता है। ठीक है दोस्तों, और पोस्ट के थ्रू ही आपका एटीएम कार्ड आने वाला है। ठीक है, तो इसलिए इसको ध्यान से भरिएगा, यहाँ पे आपका पोस्टल जो पिन कोड है उसको यहाँ पे भर देना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दूरभाष फ़ोन नंबर बोला है दोस्तों। यहाँ अगर आप किसी ऑफिस में काम करते हैं तो ऑफिस का नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अगर आप ऑफिस में काम नहीं करते हैं तो इसको आप खाली छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है निवास, रेसिडेंट भरना है दोस्तों, आपका जो भी गाँव है उस गाँव का नाम यहाँ पे आपको भर देना है, ठीक है। उसके बाद नीचे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको डाल देना है, ठीक है दोस्तों। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है ईमेल। दोस्तों आपके पास अगर ईमेल है तो आप यहाँ पे ईमेल डाल सकते हैं, कुछ इस प्रकार से हमने यहाँ पे ईमेल डाल रखा है, ठीक है। उसके बाद नीचे देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक नंबर बताया है शाखा, यहाँ पे आपको ब्रांच का नाम डाल देना है, जो भी ब्रांच है आपका वो ब्रांच यहाँ पे डाल दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दोस्तों लिखा हुआ है खाता का प्रकार, आपका जो खाता है वो किस प्रकार का है। तो दोस्तों जनरली जो खाता होता है वो सेविंग ज़्यादा होता है, ठीक है। अगर आपका करेंट अकाउंट है तो आप करेंट लिखेंगे, जनरली सेविंग ज़्यादातर बनता है तो आप यहाँ पे सेविंग लिखिएगा, ठीक है दोस्तों, S A V I N G saving, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं खाता संख्या, यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर डाल दीजिएगा इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए खाता खोलने की तारीख, आप कौन से डेट में खाता को ओपन करवाए थे, ठीक है दोस्तों, वो वाला डेट आपको पासबुक में मिल जाएंगे और पासबुक से देख कर आप यहाँ पर खाता खोलने की डेट जो है वो डेट यहाँ पे लगा दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद नीचे आ जाइए, नीचे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको बताया जा रहा है एटीएम स्क्रीन पर तीसरी भाषा अंग्रेजी और हिंदी के अतिरिक्त में द-, दर्शन हेतु मेरा विकल्प निम्नलिखित है। दोस्तों अगर आप अंग्रेजी और हिंदी के अतिरिक्त दूसरा कोई भाषा आप चुनना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जितने भी भाषा दिए हुए हैं इनमें से आप एक भाषा को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अंग्रेजी और हिंदी के अलावा अतिरिक्त, मतलब अं-, अंग्रेजी और हिंदी तो रहेगा ही, उसके अतिरिक्त अगर आप कोई भी भाषा चाहते हैं तो आप यहाँ पर वो वाला चेक मार्क लगा सकते हैं, जैसे हमने बंगला लगा रखा है, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से आप भी लगा सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते तो इसमें आपको चेक मार्क लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला, ठीक है दोस्तों। उसके बाद नीचे आ जाते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों लिखा हुआ है सिग्नेचर, यहाँ पे आपको आपका सिग्नेचर कर देना है, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद और एक बात दोस्तों, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है डेट, यहाँ पे आप जिस दिन इस फॉर्म को सबमिट करने जा रहे हैं उस दिन का डेट आपको यहाँ पर लगा देना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे हम डेट लगा देते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आपको यहाँ पर जिस दिन आप फॉर्म को सबमिट करेंगे उस दिन इस यहाँ पर डेट लगा देना है और यहाँ पर सिग्नेचर कर देना है, ठीक है। उसके बाद नीचे देखिए, यहाँ आपको कुछ भी भरने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ये सब जो भरेंगे वो बैंक वाले भरेंगे, ठीक है। तो यहाँ आपको कुछ भी भरने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ यहाँ भर दीजिएगा।
और आपका फॉर्म जो है भर के कंप्लीट हो चुका है। तो और एक बात बता देना चाहता हूँ, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है इस फॉर्म को भरने से रिलेटेड तो आप हमको कमेंट करके बताइए, हम आपका जो भी डाउट है उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और आपको किस प्रकार से वीडियो चाहिए वो भी बताइएगा दोस्तों, हम उसका भी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।